क्वेश्चन नंबर तेरह में क्या दिया हुआ है कि इसमें दिया हुआ है in triangle A B C right angled at B if tan A equals to root three then cos A into cos C minus sine A into sine C equals to कितना होगा। देखिए इसमें क्या चीज़ दिया हुआ है, एक चीज़ दिया हुआ है आपको, क्या क्या दिया हुआ है, राइट एंगल ट्रायंगल है, कहाँ पे है, बी पे होना चाहिए राइट एंगल ट्रायंगल, और एक दिया हुआ है टेन ए का वैल्यू कितना दिया हुआ है, रूट थ्री दिया हुआ है। आपसे क्या निकालने के लिए बोला है, cos A into cos C minus sine A into sine C. तो इसको निकालने के लिए सबसे पहले हमें कौन सा एंगल निकालना होगा, ए निकालना होगा, ए का एंगल कितना है, ए का वैल्यू कितना है और एंगल सी का वैल्यू कितना है, ये पता करना होगा। साथ ही साथ दिया हुआ है तो हम ट्रायंगल ड्रॉ कर लेते हैं। एक ट्रायंगल यहाँ पे बनाया है जिसे बी पे 90 डिग्री है, ठीक है, ये राइट एंगल ट्रायंगल है। ए का वैल्यू यहाँ पे 60 डिग्री क्यों लिखा है, ये हम जानते हैं कि टेन ए बराबर रूट थ्री होता है, तो टेन ए का एंगल कितना होना चाहिए, तो इसका कितना हो जाएगा, टेन सिक्सटी डिग्री बराबर रूट थ्री होता है। ये टेबल में हमको दिया रहेगा, याद कर लेंगे। तो जब भी हमको निकालना रहेगा टेन सिक्सटी डिग्री का कितना वैल्यू होता है, रूट थ्री आता है। तो ए का वैल्यू कितना हो गया, सिक्सटी डिग्री हुआ कि नहीं, तो यहाँ से साठ डिग्री बैठा दिए। अब हम जानते हैं कि ट्रायंगल ए बी सी में by angle sum property, angle sum property क्या होता है, इसका जितना एंगल होता है सबको जोड़ने पे कितना आता है, 180 डिग्री आता है। जैसे कि इसका 60 है, सी का हमको मालूम नहीं है, ठीक है, कितना होगा, बी का मालूम है 90 डिग्री है। राइट एंगल ट्रायंगल में क्या होता है, बी में क्या होता है, 90 डिग्री होता है राइट एंगल ट्रायंगल। अब यहाँ पे देखते हैं वही किए हैं, सभी एंगल को जोड़ेंगे तो 180 आएगा। तो ए जोड़ बी जोड़ सी, ये कितना है 180, ए के जगह में कितना 60 डिग्री रख दिया, बी के जगह में 90 डिग्री और सी के जगह में कुछ नहीं है, तो हमको सी का वैल्यू निकालना है पहले। अब यहाँ पे 180, तो क्या हुआ, इसको जोड़ दिया तो कितना आया 150 आया, ठीक है, 150 बराबर 180। तो यहाँ पे क्या हो गया, हो जाएगा ये सी बराबर 180 घटाओ 150, 150 को इस साइड ले गए तो घट गया, कितना है 30 डिग्री हमें पता पता चला। तो अब क्या पता चला कि यहाँ से एंगल ए का वैल्यू कितना था, 60 डिग्री था, एंगल सी का वैल्यू कितना पता चला यहाँ से 30 डिग्री। अब हमने क्या पूछा था, देखिए फॉर्मूला यही यही पूछा था ना, cos A into cos C minus sine A into sine C. तो इसके जगह हम वैल्यू सिर्फ रख देते हैं, cos A के जगह हम कितना रखेंगे, 60 डिग्री रखेंगे, 60 डिग्री रख दिए हैं यहाँ पे देखिए, ठीक है। cos सी के जगह में कितना है 30 डिग्री, सी के सी का वैल्यू कितना था 30 डिग्री, तो यहाँ 30 डिग्री रख दिया, minus sine A sine sixty minus sine thirty, ठीक है, इंटू साइन थर्टी। तो सी के जगह में वो फिर रखने के बाद हमको मालूम है कॉस सिक्सटी का वैल्यू कितना होता है, एक बता दो, कॉस थर्टी का वैल्यू कितना होता है root three by two minus root three by two किसका, साइन सिक्सटी का रूट थ्री बाई टू और साइन थर्टी का वैल्यू वन बाई टू। तो यहाँ पे देखिए क्या होता है, कि इसको आ, कितना आएगा यहाँ पे? दो है ना, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा? Root three by four minus root three by four. अब क्या हुआ कि इसको अगर एलसीएम निकाल दीजिएगा तो चार root three minus root three मतलब ज़ीरो बटा चार आएगा। तो क्या आएगा टोटल आंसर? आंसर ज़ीरो हो जाएगा, तो ये ज़ीरो हो गया। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, यहाँ से आप देख सकते हैं, उत्तर हो जाएगा ज़ीरो, बी आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है।